दो मिनिट इस वीडियों को गंभीर होके देखिए आपने वीडियों बनाने का उद्देश मेरा यह नहीं कि मैं कैप्टन मीलर फिल्म का रिव्यू करने बैठा हूं मैं आज कैप्टन मीलर फिल्म से कुछ सीखने की आवशकता है उस समय अंग्रेज किस प्रकार से हम भारतियों की उर्जा को एक्स्प्रोइट करते थें उनका सोसां करते थें उनका गलत जगह पर इस्तेमाल करते तो वो मैं बताने वाला हूं सोचे मुठी भर अंग्रेज थें और पूरे भारत पे 200 साल तक उन्होंने सासन किया कैसे किया हमारे ही लोगों को सैनिक में कुछ आर्थी गुरूप से मजबूती के नाम पर प्रोलोभन दिया उसके बार हम भारती अपने भारतियों को पर बंदूप चलाते थे और यह प्रवाल है आपको यह फिल्म देखना चाहिए बस आपको हम को नहीं हर भारती को फिल्म को देखना चाहिए और सीखना ुदी हमारे भारत्य ऑरस सदेश में हमारे देश का युवा किसान छात्र गरीब मजदूर कहीं भी आंडोलं करता है। उस आंडोलं को दबाने के लि या फिर सिदेख गोली मार देना चाहिए या फिर गूटली इंजर्ड कर देना चाहिए आँखे ले लो तो हाथ तोड़ दो यही हुआ था जालिया बाहला बाग जो हत्या कांड हुआ था जनरल डायर के इस आने डेस में 1999 में तो क्या हुआ था दो चार अंग्रेज थें उसके बाद जितनी भी गोलियां बड़साई गए थी हो सब कौन था हम भारती लोग थे हैं जो अंग्रेजों के सेना में भरती हो गया हैं उसके बाद मारों सिवासंद बोस को लोग क्यूँ पूछते हैं जब्षोताथासेनानी की बात आती है फो लोग उसे क्यूं पूछते हैं उनकी पूंजने का सबसे बड़ा कारण यह है कि वह प्रसासनिक सेवा में चैन होने के बाद भी जब उन्होंने देखा कि अरे सॉसन किसके उपर करना है मुझे रहना है अंग्रेज़ों का तब उन्हों का बहुया आपकी सेवा में नहीं बने रह सकते हम इसे छहोड़ वह हाई बेदी कह रहा है न तमाम जग़एपे कहीं किसान अंदल न हो रहा है और यह जो प्रदर्सन सबसे पहले सांती में ही होता है इनको हटाने के लिए ने अलका सा यह तीन पांच करते हैं उसके बाद उग्रव में बदल जाती हैं सारी सीजे बार के खदेड़ने लगते हैं कभी के बाद बोलियां भी बरसा ही जाती हैं तो इस फिर में पूरी तरह स जब क्याप्टेन मीलर इस बात को समझ जाता है जो धनुष होते हैं उनके कुछ समकच्छी जो होते हैं जो एक्टर जो इसमें एक्टिंग किये हैं सायोग की रूप में जब समझने लगते कि भीया यहां पर तो बस यही है हमें बली का बकरा बना दिया गया पहले खिलाए पिलाएंगे सिखाएंगे ट्रेंड करेंगे उसके बाद किसी बारी से हमें युद्ध नहीं करना है अपने ही लोगों से करना है कुछ लोग प्रोटेश्ट कर रहा हैं आंदोलन कर रहा हैं उसके बाद हम उन्हीं को पर गोलिया चलानी है यह बात उसमें पूरी तरह से बत और ये सच्ची घटनाओं पर अधारिती फिल्म है हर जगे आप देख सकते हैं हर जगे यह इस्तिती बनी हुई है और आज भी यदि आप किसी सेवा में हैं तो एक बार अवस्र विचार भी मुश्क करिएगा यह कोई बहार ही नहीं है यह आपके अपने लोग हैं हम आज अं और विचारों के प्राथ मिक्ता दें तब जागत पूश्ची जे पढ़ियां से चलेंगे जाएं